नमस्कार, आप लोगों का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल शिक्षा सबको में। हम लोग NIOS की माध्यमिक यानी हाई स्कूल का डाटा एंट्री ऑपरेशंस विषय पढ़ रहे हैं। इस विषय के अंतर्गत हम लोग जान रहे हैं कि किस प्रकार से कंप्यूटर काम करता है, किस प्रकार से हम उसमें डेटा की एंट्री करते हैं, किस प्रकार से हम तरह तरह की रिपोर्ट बनाते हैं, डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं। तो वीडियो को प्रारंभ करने से पहले मैं आपके साथ अपना जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है वो शेयर कर रहा हूँ। आप लोगों से ये अनुरोध है कि आप लोग अपने जानने वाले ऐसे लोग जो कि किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ड से पढ़ रहे हों, उनके साथ हमारे इन वीडियोस को और हमारे चैनल को ज़रूर शेयर कीजिएगा। हम लोग पाठ तीन पढ़ रहे हैं, जिसका कि शीर्षक है वर्ड प्रोसेसिंग के मूलभूत तथ्य। इसमें हम जान रहे हैं कि जो वर्ड प्रोसेसिंग कैसे की जाती है, किस प्रकार से जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है या वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर जिसको हम बोलते हैं, जो कि एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, वो किस प्रकार से काम करता है और किस प्रकार से हम उस सॉफ्टवेयर की सहायता से विभिन्न प्रकार के डॉक्यूमेंट्स बना सकते हैं। ठीक है, तो हमने जो पिछला वीडियो था उसमें जाना था कि वर्ड प्रोसेसिंग क्या होती है, उसकी मुख्य विशेषताएँ क्या होती हैं। फिर जो हम स्पेशल जो एक सॉफ्टवेयर पढ़ रहे हैं जिसके बारे में जो एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है वो Word2007, उसकी क्या विशेषताएँ हैं और MS Word कैसे जो प्रोग्राम होता है उसको शुरू कैसे करते हैं और जो MS Word की स्क्रीन आती है उसका लेआउट किस प्रकार से होता है, उसमें किस किस प्रकार के सिंबल्स होते हैं, किस प्रकार की चीज़ें उससे हम कर सकते हैं, कौन कौन से मेन्यू होते हैं, कैसे फंक्शन और किस प्रकार से वो काम करते हैं, ये सब हमने जाना था। आज हम लोग जो बात करेंगे वो बात करेंगे दस्तावेजों के प्रबंधन की। तो इसमें हम देखेंगे कि अगर कोई हम नया दस्तावेज बनाएं, कोई नया डॉक्यूमेंट बनाएं, ये जो पहले से मौजूद है आपके कंप्यूटर में उस डॉक्यूमेंट की बात करें तो उसको किस प्रकार से खोला जाए, उसको किस प्रकार से सेव करें, ठीक है ना, और किस प्रकार से उसको प्रिंट किया जाए, एक से अधिक दस्तावेज या डॉक्यूमेंट पर किस प्रकार से कार्य किया जाए, अगर हम एक साथ एक से ज़्यादा डॉक्यूमेंट पर काम करना तो कैसे करें, दस्तावेज को हम किस प्रकार सुरक्षित रख सकते हैं ताकि कोई दूसरा उस पर कुछ छेड़छाड़ ना कर सके, कुछ चीज़ एंटर ना कर सके, दस्तावेज को किस प्रकार से खोजा जाए, कैसे हम अगर हमारा कोई डॉक्यूमेंट बहुत सारे पड़े हुए हैं उसमें से हम अपना डॉक्यूमेंट कैसे ढूंढें, और अगर कोई दस्तावेज खुला हुआ है तो उसको किस प्रकार से बंद किया जाए। और तो हम अगर बात करें तो वर्ड में नए दस्तावेज को बनाने और मौजूदा दस्तावेज को खोलने और दस्तावेज को सेव करने के बहुत सारे तरीके होते हैं। ठीक है, तो ये आपको ऑफिस का बटन दिखाया गया है, इस बटन को ऑफिस बटन कहते हैं। इस पे आप क्लिक करते हैं तो ये आपको ओपन, सेव और प्रिंट करने वाले बहुत सारे ऑप्शंस देता है। ठीक है, वो काम जो वहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का बटन करता था Word2007 में, वो नए वर्ड में वो काम फाइल वाला बटन करता है, ठीक है ना। फाइल वाले बटन पे क्लिक करके आप उसको सेव कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। बहुत सारे जो काम है वो आप इसकी मदद से कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे नया दस्तावेज बनाया जाता है। तो आप देख रहे हैं न्यू पे मैंने क्लिक किया। अगर आप देखेंगे तो पाएंगे कि हमने सबसे पहले क्या किया, हमने जो न्यू जो लिखा हुआ आ रहा था, सबसे पहले हम फाइल पे गए, हमने फाइल पे क्लिक किया, फिर हमने कहाँ गए, हम न्यू पे क्लिक किया। न्यू पे क्लिक करके नया ब्लैंक डॉक्यूमेंट यहाँ पे लिखा हुआ आया, उस ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे क्लिक किया तो एक नया डॉक्यूमेंट खुल गया, नया दस्तावेज खुल गया। इस प्रकार से हमने नया दस्तावेज बना लिया, ठीक है। अगर हम चाहें तो इस नए दस्तावेज को अगर हम कुछ लिखें इसके अंदर तो ठीक है, अगर हमको इसको सेव करना होगा तो अभी जैसे मैंने इसमें कुछ लिखा है, जैसे मैंने इसमें लिखा है N I O S data entry operation, जो कि सब्जेक्ट हम पढ़ रहे हैं, मैंने इंग्लिश में वो लिखा है। अब मैं अगर इसको चाहूँ कि इसको सुरक्षित कैसे रखते हैं तो वो आगे देखेंगे। ऐसे ही कोई अगर मौजूदा दस्तावेज है जो मेरे कंप्यूटर पर पड़ा हुआ है, इसको खोलते कैसे हैं वो भी हम इस वीडियो के माध्यम से देख लेते हैं। ये एक दस्तावेज पहले से पड़ा हुआ है, मेरे डेस्कटॉप पे पड़ा हुआ है। अगर मैं चाहूँ तो इसको डॉक्यूमेंट्स में जाकर भी देख सकता हूँ। डॉक्यूमेंट्स में अगर जाऊँगा तो फिर मैं कहाँ जाना पड़ेगा, मुझे डेस्कटॉप पे जाना पड़ेगा और यही डॉक्यूमेंट यहाँ पर दिखाई देगा। इसको मैं डबल क्लिक करूँगा, दो बार क्लिक करूँगा तो इसको खोल देगा। वही चीज़ इसमें लिखी हुई आ रही है, डाटा एंट्री ऑपरेशंस। तो इस प्रकार से आप अगर आपके कंप्यूटर पे पहले से कोई डॉक्यूमेंट मौजूद है तो उसको खोल सकते हैं। अब हम बात करेंगे नए या फिर मौजूदा दस्तावेज को सेव करने की। तो अगर कोई नया दस्तावेज होता है तो उसको सेव करने का थोड़ा सा प्रोसेस अलग होता है और मौजूदा दस्तावेज को आप केवल कंट्रोल एस या जो सेव का जो बटन होता है उस पर क्लिक करके उसको सेव कर सकते हैं। नए के केस में दूसरा क्यों होता है, क्योंकि नए दस्तावेज को सेव करते समय आपको उसका कोई नाम रखना पड़ता है और मौजूदा दस्तावेज का पहले से ही कोई ना कोई नाम आप दिए होते हैं, ठीक है ना। तो ये अंतर है। तो खुले हुए नए या मौजूदा दस्तावेज को सेव करने के लिए निम्नलिखित में से एक तरीके का आप पालन करेंगे। सबसे पहले आप मेन्यू बार पे जाइए, वहाँ पर सेव का एक बटन होता है जो कि यहाँ पर हमारे केस में फाइल के अंदर होगा, और कीबोर्ड पर आप कंट्रोल प्लस एस, अगर कंट्रोल और एस दबाएंगे तो उससे आप किसी भी डॉक्यूमेंट को, जो खुला हुआ डॉक्यूमेंट है, उसको सेव कर सकते हैं। इसको शॉर्टकट शॉर्टकट की बोलते हैं। ये एक शॉर्टकट है जो कि आप सीधे सीधे माउस का यूज़ ना करके सीधे कीबोर्ड के माध्यम से ही सीधे सेव कर सकते हैं, तो उसको शॉर्टकट कीज बोलते हैं। यदि दस्तावेज पहले से ही नाम दिया गया है तो उसे सेव किया गया है तो वो बिना कुछ पूरे दस्तावेज को, बिना कुछ पूछे हुए आपसे पूरे दस्तावेज को सेव कर देगा। दूसरी ओर यदि फाइल एक नया दस्तावेज है तो सेव एज वाला डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा और आपसे कंप्यूटर पूछेगा कि आपको, आप इसको कैसे सेव एज करना चाह रहे हैं, किस किस नाम से इसको सेव करना चाह रहे हैं। ठीक है, देख लेते हैं एक बार वीडियो में।
आप फाइल पे जाएंगे, फिर हम कहाँ सेव पे क्लिक करेंगे या तो यहाँ पर सेव एस है क्योंकि हमारे डॉक्यूमेंट का कुछ नाम नहीं है। सेव एज किया मैंने, इस पीसी में मुझे सेव करना है और डेस्कटॉप पे सेव करना है, तो मैंने डेस्कटॉप को क्लिक किया इसमें से छांट के, और फिर मैंने इसका नाम जो भी रखना है, डेटा एंट्री ऑपरेशंस है, उसको मैंने सेव कर दिया नाम रख के, तो वो जो, जो, जो दस्तावेज है वो सेव हो गया, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप किसी भी दस्तावेज को सेव कर सकते हैं। अब बात आती है कि अगर आपको एक से अधिक दस्तावेजों पर काम करना हो, ठीक है ना, दस्तावेज जहां पर कि आपके एक से ज़्यादा हो, तो एक से ज़्यादा दस्तावेज के केस में क्या होगा, आपको करना क्या है, आप जाइए, जैसे अभी मैं आपको वीडियो में दिखा देता हूँ क्या करना है। आप गए, आपने एक दस्तावेज इसको खोल लिया, ये एक मान लीजिए पहली हमारी फाइल है, पहली फाइल को खोल लिया, इसके साथ साथ फिर हम दूसरी फाइल को भी खोलेंगे जो एन आई एस टू नाम से एक फाइल है। पहले हमने इस वाली N I S data entry operation वाली फाइल को पढ़ा, इसमें मैंने फर्स्ट फाइल लिख रखा है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं जाऊँगा और दूसरी फाइल को भी खोल लूँगा। तो अगर मैंने दो फाइलें एक से अधिक दस्तावेज खोल रखे हैं तो हम क्या करेंगे, हम सीधे सीधे व्यू पर जाएंगे और व्यू पर जाने के बाद जैसे अभी मैं आया, मैंने व्यू पे गया, व्यू पर जाकर हमने यहाँ पर अरेंज ऑल लिखा हुआ है, इसको क्लिक करेंगे तो देखेंगे आप दोनों फाइलें एक साथ ऊपर नीचे आपको दिखाने लगा। ये दूसरी फाइल है और ये पहली फाइल है। तो इस प्रकार से आप दोनों डॉक्यूमेंट पर एक साथ काम कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर आपको एक डॉक्यूमेंट को देख के दूसरे में कुछ काम करना हो या दूसरे डॉक्यूमेंट की मदद से पहले में कुछ काम करना हो तो आप आराम से इस प्रकार कर सकते हैं, ठीक है। अब अब बात आती है दस्तावेज को सेव करने की या दस्तावेज को प्रोटेक्ट करने की। दस्तावेज को आप कैसे संरक्षित करें, कैसे आप किसी और के द्वारा उसको गलत तरीके से यूज़ करने से बचाएं। तो दस्तावेज को अन्य संरक्षित करने के बहुत सारे तरीके हैं। दस्तावेज को अन्य उप-, उपयोगकर्ताओं की पहुंच से संरक्षित करना, जो कि हम पासवर्ड के माध्यम से कर सकते हैं। ऐसे ही दूसरों की पहुंच से दस्तावेज को संरक्षित रखना रीड ओनली करके, अगर हम दस्तावेज को या डॉक्यूमेंट को रीड ओनली कर देंगे तो केवल उस पर जो यूज़र है, जो दूसरा काम कर रहा है, वो केवल उसको पढ़ पाएगा, उसमें कुछ भी चेंज नहीं कर पाएगा। दस्तावेज को संरक्षित रखने के लिए पासवर्ड को संशोधित करना, जो हमने पासवर्ड दिया है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए उस पासवर्ड को भी हम चेंज कर सकते हैं। और फिर एक तरीका और होता है जिसको कि ट्रैक परिवर्तन, कमेंट और फॉर्म के लिए दस्तावेज को सुरक्षित करना कहते हैं जिसको, ठीक है। तो हम देखेंगे कि अन्य उपयोगकर्ताओं की पहुंच से संरक्षित कैसे करेंगे आप किसी डॉक्यूमेंट को। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ इस वीडियो में, यहाँ फाइल पे जाएंगे, फिर आप कहाँ जाएंगे, फिर आप जाएंगे सेव एस पे, सेव एस पे जाएंगे, फिर आप जहाँ पर उसको सेव करना है वहाँ जाएंगे, ठीक है ना।
और फिर आप जाके सेव एस पर जाएंगे, डेस्कटॉप पर फिर जाएंगे। उसके पश्चात आप इसको मैं दू, दूसरी बार आपको दिखा दिया है, टूल्स पर जाएंगे और जनरल ऑप्शंस में जाएंगे। जनरल ऑप्शंस में जाके पासवर्ड ओपन करने के लिए एक पासवर्ड होता है और एक पासवर्ड होता है मॉडिफाई करने के लिए। अगर आप चाहते हैं कि केवल ओपन करने का पासवर्ड तो सिर्फ एक पासवर्ड लिखिए, दूसरा पासवर्ड मत लिखिए। आप चाहते हैं कि दोनों कामों के लिए, अगर कोई आदमी डॉक्यूमेंट को खोलना चाह रहा है और उसको मॉडिफाई भी करना चाह रहा है, तो दोनों पासवर्ड अगर आप देना चाहते हो तो दोनों जगह आपको टाइप करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो आप यहाँ पर भी मैंने एक पासवर्ड दे दिया और मॉडिफाई करने के लिए भी एक पासवर्ड दे दिया। तो जो N I O S two document है इसको मैंने पासवर्ड के साथ सेव कर दिया। और इसके लिए पहले फिर मुझसे एक बार कंफर्म करवाएगा कि क्या पासवर्ड आपने रखा है। मैंने वो पासवर्ड यहाँ पर डालूंगा। ये पासवर्ड मैंने यहाँ पर दोनों डाल दिए हैं। इसके पश्चात मैंने इसको ओके कर दिया और यहाँ पर जाके इसको सेव कर दिया, ठीक है ना। अब मैं इसको बंद कर दिया मैंने इस डॉक्यूमेंट को। ये एन I S to है, जब मैं इसको खोलने जाऊंगा तो अब ये मुझसे पासवर्ड मांगेगा, ठीक है ना। ये पासवर्ड मांग रहा है, मैंने पासवर्ड डाला। पहला पासवर्ड है ओपन करने के लिए, दूसरा पासवर्ड है मॉडिफाई करने के लिए, ठीक है ना। अगर मैं मॉडिफाई करने वाला पासवर्ड नहीं डालूंगा तो ये फिर मुझको उस डॉक्यूमेंट को चेंज, कुछ भी कोई परिवर्तन करने नहीं देगा, ठीक है। अब दूसरी बात आती है कि अगर आप पासवर्ड ना डालकर दूसरों की पहुंच से संरक्षित करने के लिए फाइल को रीड ओनली करना चाहें, ठीक है ना। तो अगर रीड ओनली करना है कि केवल जो दूसरा है, जो, जो भी कोई दूसरा यूजर है वो केवल पढ़ पाए, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, वही ऑप्शन है सेव एस में आप जाइए और फिर उसको सेव करने के लिए डेस्कटॉप या फिर कोई भी जगह चुनिए, फिर जाइए टूल्स पर, जनरल ऑप्शंस पर, और यहाँ पर एक रीड ओनली रिकमेंडेड का लिखा हुआ आता है, इसको आप क्लिक कर दीजिए रीड ओनली, और इस प्रकार से ये जो फाइल है वो रीड ओनली हो गई है। अब आप इस फाइल को बंद करिए, ठीक है ना। यहाँ पर तो आप जो चेंज करेंगे अभी तो ये चेंज ले लेगा क्योंकि अभी फाइल खुली हुई है। अब आप जब इस फाइल को बंद करेंगे, ठीक है ना, इस फाइल को बंद करने के बाद जब आप फिर दोबारा खोलेंगे तो ये जब आप फाइल खोलेंगे तो अब ये बोलेगा कि ये जो फाइल है ये केवल रीड ओनली ही ओपन हो सकती है, ठीक है ना। तो आप इसको यस करेंगे तो अब आप इसके अंदर कोई चेंज नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। क्यों, क्यों नहीं कर पाएंगे? क्योंकि ये क्या है, ये रीड ओनली फाइल है, ठीक है ना। इसको आप परिवर्तन इसके अंदर करने के लिए अधिकारी नहीं है। क्यों? क्योंकि इसका जो यूज़र है इसने इसको केवल रीड ओनली बना रखा है, ठीक है ना। यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए कि ये फाइल रीड ओनली है इसलिए सेव नहीं होगी, ओवरराइट नहीं होगी, ठीक है। तो ये बात हुई कि आप किस प्रकार से फाइल को रीड ओनली रखकर संरक्षित कर सकते हैं, सुरक्षित प्रोटेक्टेड रख सकते हैं उसको। अब है संरक्षित रखने के लिए जो आपने पासवर्ड दिया था उसको कैसे चेंज कर सकते हैं, उसको कैसे संशोधित कर सकते हैं, तो उसका भी तरीका है। उसके लिए आप क्या करेंगे, वही फाइल पे जाइए और फिर सेव एस में जाइए, डेस्कटॉप पर जहाँ पर भी आपको सेव करनी है, फिर टूल्स में जनरल ऑप्शंस पे जाइए और यहाँ से इस पार्ट पासवर्ड जो दोनों रख, हमने डाल रखे थे उनकी जगह कोई दूसरा पासवर्ड, कोई नया पासवर्ड डाल दीजिए। पासवर्ड आप डाल देंगे, उसके बाद फिर दोबारा से वो कंफर्म करवाएगा आपसे, उस प्रकार से उसको आप सेव कर दीजिए, ठीक है ना। और आपका यहाँ पर जाके फाइनल सेव करेंगे तो आपका पासवर्ड चेंज हो गया। अब आप जब इस फाइल को खोलना चाहेंगे तो आपको दूसरा पासवर्ड, जो नया पासवर्ड है वो डालना पड़ेगा, तभी ये फाइल खुलेगी, ठीक है। अब आगे बात करते हैं, ये तो हो गया कैसे संरक्षित करेंगे। अब है ट्रैक परिवर्तन, कमेंट और फॉर्म के लिए सुरक्षित करना। तो ट्रैक परिवर्तन क्या होता है? रिव्यू टैब और ट्रैकिंग सब टास्क में जो एक विकल्प होता है, एक ऑप्शन होता है, उसका अगर उसको आप सेलेक्ट करते हैं तो जो दूसरे उपयोगकर्ता होते हैं वो दस्तावेज को परिवर्तित तो कर सकते हैं और परिवर्तन को आप देख भी सकते हैं, उन्होंने क्या परिवर्तन किया उसको हाईलाइट कर सकते हैं, जिससे कि आप परिवर्तनों का पता लगा सकें। जब दस्तावेज ट्रैक परिवर्तन के लिए संरक्षित होता है तब आप ट्रैकिंग को परिवर्तित नहीं कर सकते अगर आपने उसको लॉक कर दिया है तो, तो फिर कोई वो नहीं कर सकते आप, तब आप कोई परिवर्तन नहीं कर सकते और ना ही आप ट्रैक किए हुए परिवर्तन को स्वीकृत या अस्वीकृत कर सकते हैं। तो अगर आप दस्तावेज को ट्रैक परिवर्तन के लिए संरक्षित कर देंगे, उसको लॉक कर देंगे, प्रोटेक्टेड कर देंगे, कैसे करेंगे मैं दिखाता हूँ आपको। जैसे हमने वो डॉक्यूमेंट खोला है, यहाँ पर आप जाएंगे रिव्यू ऑप्शन में, ठीक है ना। तो रिव्यू ऑप्शन में जाके आपको यहाँ पर ही जो ऑप्शन है वो आता है, जिस चीज़ का, किस चीज़ का, ट्रैक चेंज का ऑप्शन आता है, जो कि अभी आपको दिखाई देगा। यहाँ पे हमने देखा, ये यहाँ हम गए, हमने देखा कि इसमें जो चेंजेस हैं, हम चेंजेस कर रहे हैं तो रेड होता जा रहा है, ठीक है ना। अगर हम इसको सेव करना चाहेंगे तो सेव ये अभी नहीं होगा। अब हम दोबारा इसको खोलेंगे, रिव्यू पे जाएंगे, ट्रैक चेंज पे जाएंगे। अगर हम ट्रैक पे चेंज पे जाके ओरिजिनल देखेंगे तो केवल ये दिखाई देगा आपको जो लिखा हुआ है। अगर आप सिंपल मार्कअप में देखेंगे तो ये दोनों दिखाई देंगे। अगर आप इसमें से इसको एक को रखना चाहते हैं तो उसको क्लिक करिए, इसको सेलेक्ट करिए और एक्सेप्ट कर लीजिए। एक्सेप्ट करेंगे तो ये आपके लिए हमेशा के लिए ये ओके हो गया। इसको आपने रिजेक्ट कर दिया तो वो गायब हो गया, उड़ गई वो चेंजेस। जो दूसरे आदमी ने आपके कंप्यूटर पे चेंजेस किए, आपके उसमें चेंजेस किए, ठीक है ना, वो आपने उसको डिनाई कर दिया, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर जाके ट्रैक चेंजेस की मदद से आप चाहें तो ट्रैक चेंजेस को लॉक भी कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बोला था अभी, उसमें एक ऑप्शन आता है ट्रैक चेंज को ब्लॉक करने का, ठीक है ना। मैं आपको दिखाता हूँ अभी, जैसे ये भी आ रहा है तो ट्रैक चेंज पे आप जाकर ट्रैक चेंज को ब्लॉक भी कर सकते हैं, ठीक है। अब बात आती है दस्तावेजों को खोजने की। अगर आपके कंप्यूटर पर दो से ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स हैं और आपको वो मिल नहीं पा रहा है कि आपका कौन सा डॉक्यूमेंट आपने बनाया था, अगर आपको उसके डॉक्यूमेंट का कुछ भी नाम, आपको कुछ नाम का कुछ एक आधे अल्फ़ाबेट याद है तो आप आराम से उस डॉक्यूमेंट को ढूंढ सकते हैं। कैसे ढूंढेंगे?
जब आप फाइल का नाम भूल जाते हैं पर आपको फाइल के नाम के कुछ अक्षर याद रहते हैं तो ओपन डायलॉग बॉक्स का उपयोग आप कर सकते हैं, ठीक है ना। वर्ड चयनित फोल्डर या डिवाइस के फाइ-, में फाइलों की सूची के माध्यम से आपको विशिष्ट फाइल की खोज करेगा। उदाहरण के लिए यदि आप फाइल का नाम एनुअल पेपर है तो आप अगर एनुअल अक्षरों को टाइप कर सकते हैं तो आपको वो एनुअल पेपर वाली फाइल वर्ड ढूंढ लेगा, ठीक है ना। कैसे ढूंढ लेगा? जैसे मैंने अपने जो डेस्कटॉप है उस पर कुछ फाइल्स रखी हुई हैं, मैं गया, मैंने ओपन पर क्लिक किया और यहाँ पर जाके दिस पीसी में इस कंप्यूटर में मुझे ढूंढना है, सर्च लिखा हुआ है, सर्च का मतलब ढूंढना होता है। मैंने जैसे ई टाइप किया तो ई नाम वाली बहुत सारी फाइलें जिसमें ई है वो दिखाई देने लगी। अब मुझे याद है कि मेरी फाइल का नाम कुछ इलेक्ट्रिसिटी था, ई एल जैसे मैं लिखूंगा तो वो फाइल वहाँ पर मेरे को दिखाई दे गई और मैंने उस फाइल को खोल लिया। देखिए इलेक्ट्रिसिटी वाली फाइल मैंने खोल ली है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप जो दस्तावेज हैं या डॉक्यूमेंट हैं वर्ड में खोज सकते हैं। अब आती है अगली बात कि दस्तावेज को बंद कैसे करते हैं। बहुत ईजी होता है, आप जाइए जो दस्तावेज है उसका जो फाइल वाला है वहाँ पर क्लोज का एक बटन होता है, क्लोज के बटन को आप दबाएंगे तो वो दस्तावेज बंद हो गया। अगर आपको फाइनली वर्ड को ही क्लोज करना है, पूरे प्रोग्राम को बंद करना है, तो फिर आप जो रेड वाला जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा था यहाँ पर उस पर क्लिक करेंगे तो ये पूरा जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का प्रोग्राम है वो ही बंद हो जाएगा, ठीक है। जैसे मैंने क्लिक किया और ये पूरा बंद हो गया, ठीक है ना। तो ये एक तरीका था दस्तावेज को या डॉक्यूमेंट को बंद करने का। अब बात आती है डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने की। डॉक्यूमेंट को प्रिंट कैसे करते हैं? जैसे आपने जो मान लीजिए कोई रिपोर्ट बना ली है, अब आपको अपने बॉस को उस प्रिंट को उस, उस, उस रिपोर्ट को दिखाना है हार्ड कॉपी में, ठीक है ना। तो आपको हार्ड कॉपी में दिखाने के लिए उसको किसी प्रिंटर से प्रिंट करने की आवश्यकता होगी। तो जब आप फाइल वाला जो आपका एक मेन्यू में बटन है उस पर क्लिक करेंगे तो एक प्रिंट का ऑप्शन आपको दिखाता है। उस प्रिंट के ऑप्शन को आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको एक ऐसा ब्लॉक दिखाई देगा, एक ऐसा डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा। यहाँ पर जो प्रिंटर होता है उसकी डिटेल लिखी होती है। इस, इसको आप दबाएंगे तो बहुत सारे प्रिंटर्स जो भी अवेलेबल हैं वो यहाँ पर दिखा देगा। यहाँ प्रॉपर्टीज में जाके आप जो प्रिंटर है उसकी सेटिंग को चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। और अगर आपको आपकी मनपसंद का प्रिंटर यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो आप ये जो फाइंड प्रिंटर वाला जो बटन दिया गया है इस पर क्लिक कर कर अपना जो पसंद का प्रिंटर है उसको ढूंढ सकते हैं, ठीक है ना। और प्रॉपर्टीज का बटन दबा के आप उसकी सेटिंग कर सकते हैं, ठीक है ना। फिर नीचे यहाँ पर आपको कितने प्रिंट, कितनी कॉपीज़ लेनी है वो यहाँ लिख सकते हैं। आपको बोथ साइड प्रिंट लेना है, दोनों तरफ प्रिंट लेना है, कैसा लेना है, प्रिंट आपको सारे पेज करने हैं या कुछ पेज करने हैं, एक सीट में कितने पेज रखने हैं, एक पेज रखना है, दो पेज रखने हैं, तीन पेज रखने हैं, पेज के हिसाब से इसको स्केल करना है, इसको कोई स्केलिंग करनी है कि नहीं करनी है, ठीक है ना। तो ये सारे ऑप्शन आपको प्रिंट करने के लिए मिलते हैं।
तो दस्तावेज को प्रिंट कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। ये एक डॉक्यूमेंट हमने खोला, इस डॉक्यूमेंट के लिए हम फाइल पर गए, फिर हम प्रिंट पर गए। प्रिंट पे हमने जैसे ही क्लिक किया तो इसने आपको एक डायलॉग बॉक्स दिखाया। यहाँ पर मैं गया, यहाँ ये बहुत सारे प्रिंटर्स आपको अवेलेबल दिखाएगा। प्रिंटर्स अवेलेबल कौन-कौन से हैं, ये सारे प्रिंटर की जो लिस्ट आई है ये प्रिंटर अवेलेबल हैं। इस पे से हम किसी भी प्रिंटर से प्रिंट ले सकते हैं। मैंने इसमें इसको जो H P E print Z advantage है इसको क्लिक किया और फिर मैंने प्रिंट की कमांड दे दी, ठीक है ना। प्रिंट की कमांड दे दी तो प्रिंटर की जो, जो कमांड है वो प्रिंट, प्रिंट की जो कमांड है प्रिंटर में चली गई और प्रिंटर से प्रिंट निकल गया। वो किस कैसे निकलता है, हमने अपने प्रिंटर को ऑन कर रखा है, ऑन वाला बटन दबाया है। जैसे ही हम ऑन वाला बटन दबाएंगे ये तुरंत प्रिंट निकाल के आपको दे देगा। तो ये एक इंकजेट प्रिंटर है जो हमने जिसकी बात की थी पिछले वीडियोस में जब हम PeripheralDevices के बारे में पढ़ रहे थे। तो ये प्रिंटर से प्रिंट निकल के आ गया। जैसे मैंने कमांड दी तो यहाँ से प्रिंट आ गया है। अब है बात है कि बहुत सारे अलग-अलग साइज के पेपर होते हैं, उनके हिसाब से आप जो डॉक्यूमेंट है उसको कैसे प्रिंट करेंगे। तो वही ऑप्शन है, पहले आप फाइल पे जाइए, फिर आप प्रिंट पे जाइए और फिर यहाँ से आप जो ये यहाँ पर ये ए फोर लिखा हुआ है, ये पेज का साइज है, प्रिंटर का जो पेपर है उसका साइज है। अगर आपको ए फोर वाला साइज है तो ए फोर पे आप क्लिक करिए, नहीं तो ये बहुत सारे ऑप्शंस इसमें आते हैं। ए फोर है, बी फोर है, ए थ्री है, ए टू है, ए वन है। तो जो भी प्रिंटर, जो आपका प्रिंटर है वो जिस जिस तरीके के प्रिंट, जिस जिस पेपर के साइज के प्रिंट निकाल सकता है उस प्रकार के प्रिंट आप निकलवा सकते हैं उस प्रिंटर से। ज़रूरी नहीं है कि अगर आपका प्रिंटर छोटा है तो वो केवल ए फोर साइज के ही प्रिंट निकाल पाएगा। जैसे मैंने अभी आपको जो वीडियो दिखाया था, वो जो प्रिंटर था वो छोटा प्रिंटर था, उसमें केवल ए फोर साइज तक के, यानी कि इस साइज तक के 21 सेंटीमीटर बाई 29.7 सेंटीमीटर ये उसकी डायमेंशन है, ठीक है ना। मतलब इतना लंबा और इतना इतना चौड़ा और इतना लंबा पेपर, ए फोर जो साइज होता है, कॉमन बहुत पेपर होता है, उस वो उस तक के प्रिंट वो निकाल सकता था। तो प्रिंटर की जो कैपेसिटी है उसके हिसाब से आप कागज़ का साइज तय कर सकते हैं, ठीक है ना, इस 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 ऑप्शन पे जाके। अब आती है बात कि अगर आप एक शीट पर, पेपर की एक शीट पर दस्तावेज के एक से ज़्यादा प्रिंटों को अगर प्रिंट करना चाह रहे हैं, कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास पेपर कम होते हैं तो हम एक ही पेज पर दो से या दो से ज़्यादा जो कॉपियां हैं, जो प्रिंट हैं वो निकाल लेते हैं। तो वो कैसे करते हैं, उसके लिए जो ऑप्शन होता है, उसके लिए ये जो ऑप्शन है नीचे टू पेज पर सीट लिखा हुआ है, एक पेज पर सीट मतलब एक ही पेज निकालेगा केवल एक कागज़ पर, दो निकालेगा तो एक, एक कागज़ पर दो प्रिंट निकाल लेगा, दो शीट निकाल लेगा, चार भी निकाल सकते हैं, छः भी निकाल सकते हैं, आठ भी निकाल सकते हैं, सोलह भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ से आप जो पेपर है उसके साइज से आप प्रिंट दे सकते हैं या फिर जो पेपर का साइज़ है उसके हिसाब से स्केल भी कर सकते हैं, स्केल टू पेपर साइज़ भी कर सकते हैं। सारे ऑप्शंस आपके पास रहते हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार से, और सबसे जो लास्ट ऑप्शन है वो है, जो लास्ट टॉपिक है कि वर्ड के प्रोग्राम से आप बाहर कैसे निकलेंगे। मैं आपको पहले भी एक बार दिखा चुका हूँ, एक बार फिर देख लेते हैं। फाइल पे जाइए, क्लोज करेंगे तो जो अभी जो डॉक्यूमेंट हमने खोल रखा था सबसे पहले वो बंद हो जाएगा। अगर आप सीधे जाकर फिर जो ये वर्ड खुला हुआ है यहाँ पर रेड कलर का जो ये रहता है एग्जिट वाला ऑप्शन, इसको जैसे ही क्लिक करेंगे तो वर्ड का प्रोग्राम बंद हो जाएगा। इस प्रकार से आप वर्ड के प्रोग्राम से बाहर निकल सकते हैं। अगला टॉपिक है कीबोर्ड के शॉर्टकट का। तो ये बहुत ज़्यादा पढ़ने वाला नहीं बल्कि करने वाला चीज़ है। तो इसमें क्या होता है, जो साधारण कमांड होती है, जैसे हमने सेव वाली कमांड देखी थी, तो सेव का एक ऑप्शन तो था कि आप जो फ्लॉपी टाइप की बनी आती है या फाइल में जाएँ और सेव पर क्लिक कर दें, सेव या सेव एज पर। उसकी जगह ऑप्शन है कंट्रोल प्लस एस वाला, तो वो क्या है, कीबोर्ड का शॉर्टकट है। उसके माध्यम से आप किसी भी जो पेपर जो डॉक्यूमेंट है उसको सेव कर सकते हैं। तो साधारण कमांडों को निष्पादित करने के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट समय और मेहनत बचा सकता है। तो बहुत बार इनकी सहायता से आप इजीली टाइम की जो सेविंग है वो कर सकते हैं। वर्ड के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट की ये सूची आप प्रिंट करें, जो आपकी किताब में दी है उसको प्रिंट कर लें और रेफरेंस के लिए इसे अपने कंप्यूटर के पास रखें और करके देखें कि किसको दबाने से क्या होगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए, जैसे फाइल खोलने के लिए कौन सी कमांड होती है, कंट्रोल की की होती है, उसके साथ ओ को दबाना है आपको, जो ओ लेटर ओ, ओ अल्फ़ाबेट है उसको दबाएँगे तो आपका फाइल खुल जाएगी। नई फाइल बनानी है, नई फाइल खोलनी है तो कंट्रोल प्लस एन कर लेंगे। फाइल बंद करनी है तो कंट्रोल प्लस डब्लू कर लेंगे। तो ये बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो कि आप वर्ड में कीबोर्ड शॉर्टकट की सहायता से कर सकते हैं। तो ये जो वर्ड प्रोसेसिंग वाला जो टॉपिक था, जो जो सब्जेक्ट जो आप कहना चाहिए जो पार्ट था, वो यहाँ पर ख़त्म होता है। इसके पश्चात हम आगे बात करेंगे। ये हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, इस पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। और वही आपसे फिर एक अनुरोध रहेगा कि आप लोग अपने जानने वाले ऐसे लोग जो कि किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ड से पढ़ रहे हों, उनके साथ हमारे वीडियोस को और हमारे चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए शेयर कीजिएगा। ठीक है, धन्यवाद। Thank you.